Hi guys, this is Babeeta and welcome back to my channel the divine light of tarot. Guys, आज का जो वीडियो उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि लोग आपकी prashansha kin baaton में करते हैं, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखने वाले हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। साथ साथ अगर आप personal reading लेना चाहते हैं तो WhatsApp नंबर ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, आप वहां से मुझे मैसेज कर सकते हैं। तो लोग आपकी किन बातों के लिए prashansha करते हैं, कौन सी बातें हैं जिनके लिए लोग आपकी prashansha करते हैं? The hermit का कार्ड है। लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? Seven of swords, two of cups. लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? मून का कार्ड है, फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? यहाँ पर है ten of nine of swords. Bottom of the deck आ रहा है फूल का कार्ड। लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? तो यहाँ पर आ रहा है डेथ। लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? लोग आपकी prashansha किन बातों के लिए करते हैं? रिलेशनशिप, लोनलीनेस, एडवर्सिटी, love. And bottom of the deck आ रहा है हमारा gratitude, empathy, vision, forgiveness, detachment, elevation. And bottom of the deck जो आ रहा है वो आ रहा है हमारा विलिंगनेस। तो सबसे पहले बात करते हैं आपकी राशियों की। आपकी राशि कन्या हो सकती है, आपकी राशि मीन हो सकती है, आपकी राशि मिथुन, तुला और कुंभ हो सकती है। ये आपकी राशियां हो सकती हैं। ये पांच साइन जो है इनका बहुत स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस है इस रीडिंग पर। साथ साथ आपकी डेट ऑफ बर्थ का मंथ सितंबर हो सकता है, जुलाई हो सकता है, फरवरी हो सकता है, सितंबर हो सकता है, बता ही चुकी हूँ, अप्रैल हो सकता है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ के मंथ हो सकते हैं। तो बात करते हैं कि लोग आपकी किन बातों के लिए तारीफ़ करते हैं, कौन सी बातें हैं जिनके लिए लोग आपकी तारीफ़ करते हैं। देखिए हर्मिट का कार्ड है यहाँ पर। आप बहुत मैच्योर्ड हो, आप बहुत किसी भी चीज़ को ना बहुत परफेक्शन से करते हो, बहुत छोटी-छोटी बातों पर परफेक्शन, अ, अ, लाना, छोटी-छोटी बातों में बहुत परफेक्शन से काम करना, साथ-साथ मैच्योर्ड बहुत हो आप, आपके अंदर मैच्योरिटी बहुत है। अगर देखा जाए तो जिस हिसाब से आपकी उम्र है उस हिसाब से अगर मैच्योरिटी को कंपेयर किया जाए तो अगर आप 30 साल के हो ना तो आपको, अ, 45-50 साल के इंसान की नॉलेज है, मतलब कह सकते हैं एक्सपीरियंस है, अनुभव है। तो आप बहुत मैच्योर्ड हो। इस बात के लिए भी लोग आपकी जो है तारीफ करते हैं, आपकी प्रशंसा करते हैं। सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। आपका नेचर ऐसा है कि आप किसी के साथ धोखा नहीं करते हो, आप जो है किसी के साथ चीटिंग नहीं करते हो, बैक स्टेप नहीं करते हो। जो चीज़ें हैं बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड, किसी के लिए छल कपट नहीं रखते हो। बिल्कुल जो है मुंह पर वही मन पर है, मन में है, और जो मन में है वही मुंह पर है। मतलब आप किसी के लिए छल कपट की भावना नहीं रखते। आपको जो भी बोलना होता है आप स्ट्रेट फॉरवर्ड आप बोल देते हो, कह देते हो। टू ऑफ कप्स का कार्ड है। आप रिश्तों को निभाना बहुत अच्छे से जानते हो, आप बहुत अच्छे से रिश्तों को निभाते हो। अगर कोई आपके साथ कोई आपकी हेल्प करता है, आपकी सपोर्ट करता है, आपकी मदद करता है, तो वो जो चीज़ें आप कभी भूलते नहीं हो, आप उस बात का एहसान कभी नहीं भूलते हो। The moon का कार्ड है। यहाँ पर बहुत सारे लोग, ऐसा लग रहा है कि ज़्यादातर लोग अपनी माँ को बहुत प्यार करते हैं, अपनी माँ से बहुत अटैचमेंट रखते हैं और माँ की कदर करते हैं और माँ की बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। साथ साथ ऐसा भी दिखाई दे रहा है अगर आप मेल हैं तो आप फीमेल को बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, फीमेल एनर्जी को मान सम्मान देना। जैसे किसी किसी की आदत होती है ना, कभी-कभी आपने देखा होगा बस में कभी कोई इंसान जा रहा है, ट्रेन में जा रहा है, बहुत भीड़ है, तो कोई इंसान ऐसा होता है, मतलब मेल, खासकर मेल की मैं बात कर रही हूँ, उसकी एनर्जी ऐसी होती है कि वो अगर कोई फीमेल खड़ी है तो वो उठ के खड़ा हो जाएगा और उसको सीट दे देगा। वो वाली रिस्पेक्ट, एक फीमेल एनर्जी की आप बहुत रिस्पेक्ट करते हो। इसी कारण से, इसी वजह से आपकी लाइफ में लिक्विडिटी की कमी नहीं रहती, लिक्विड कैश की कमी, लिक मतलब ये कह सकते हैं पैसे की कोई कमी नहीं है आपकी लाइफ में। फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। आप अपने अपनों के बारे में बहुत सोचते हो, आप अपनी फैमिली का बहुत ध्यान रखते हो, अपने आसपास के लोगों के बारे में बहुत सोचना, हमेशा उनका भला चाहना। कई बार तो ऐसा भी हो जाता है कि आप लोगों की तकलीफ देखकर कई कई रातें सो नहीं पाते हो, आप टेंशन में आ जाते हो। आपको कई बार अपनी ए, ए, कोई समस्या नहीं रहती, लेकिन आप दूसरों के लिए कई बार जो है बहुत परेशान हो जाते हो, बहुत चिंतित हो जाते हो। तो लोग इस बात के लिए भी आपकी तारीफ करते हैं।
लव का कार्ड है। आप अपने आसपास हर चीज़ में आप एक अच्छाई देखते हो, हर चीज़ में एक पॉजिटिव चीज़ें देखते हो, सकारात्मक सोच है आपकी। आप अपने आसपास के लोगों से प्यार करते हो, चाहे वो जानवर हो चाहे वो पक्षी हो। लविंग एनर्जी बहुत है आपके अंदर। आप दूसरों से बहुत प्रेम करते हो, स्नेह करते हो, आप इंसानों की कदर करते हो। आपको पता है कि दुनिया जो है क्या है, वो इंसानों की माया है। अगर इंसान ना हो दुनिया में तो क्या है, ये सब वीरान है। तो आप इंसानों को बहुत वैल्यू देते हो, सभी को वैल्यू देते हो। बहुत लविंग एनर्जी है आपकी। आसपास के लोगों का ध्यान रखना, आसपास के लोगों का ख्याल रखना, प्रेम से बोलना, प्रेम से रहना, एक दूसरे की हेल्प करना, सपोर्ट करना, वो वाली चीज़। तो इस कारण से भी ना लोग आपकी बहुत तारीफ करते हैं। एडवर्सिटी का कार्ड है जो कि ये बता रहा है कि आपके जीवन में अगर कोई चैलेंजेस आते हो ना तो आप उसको नेगेटिव वे में नहीं लेते, आप उसको पॉजिटिव वे में लेते हो। और आप ये मानते हो कि कोई भी चैलेंज, कोई भी परेशानी आपकी लाइफ में आ रही तो वो आपको बहुत कुछ सिखाने आ रही है, बहुत कुछ लेसन देने आ रही है। तो आप हर चीज़ को एक पॉजिटिव वे में ले लेते हो। ये आपका बहुत प्लस पॉइंट है। इसी कारण से लोग जो है आपकी पीठ के पीछे भी आपकी तारीफ करते हैं, आपकी prashansha करते हैं। देखिए सामने तो सभी करते हैं, लेकिन सही prashansha अगर देखा जाए, अगर आपकी सही आपको आपका अपना एनालाइज एनालिसिस करना है तो आप ये देखो कि आपके पीठ के पीछे लोग आपकी कितनी prashansha करते हैं। लोनलीनेस का कार्ड है। आपको कभी लोनलीनेस फील नहीं होता क्योंकि आपको पता है आपके आसपास आप सबके साथ घुल मिल जाते हो और आप ये मानते हो कि हर एक इंसान के अंदर जो है ईश्वर का अंश है, ईश्वर का अंश, ईश्वर हर एक के हृदय में बसा हुआ है। इसलिए आपको आपके आसपास के लोग आपको आपके परिवार की तरह लगते हैं, आपको आसपास के लोग आपके अपने लगते हैं, इसलिए कभी भी आपको अकेलापन महसूस नहीं होता। रिलेशनशिप, ज़्यादातर आप उन्हीं लोगों से रिलेशनशिप रखते हो जो कि आपको बहुत पॉजिटिव वाइब्स दें या आपके हायर गुड को सर्व करें, आपको जीवन में आगे बढ़ाएं, आपको जीवन में अच्छी शिक्षा दें, जिनसे आपको एक मोटिवेशन मिले।
डेथ का कार्ड है। आप जीवन में कभी भी अगर कोई चीज़ ख़त्म हो रही है तो आप कभी भी, जैसे कोई चीज़ एंड हो जाती है तो इंसान ये सोचता ना अरे ये चीज़ ख़त्म हो गई अब क्या होगा, लेकिन आपको पता है अगर कोई चीज़ एंड हो रही है तो आपकी लाइफ में कोई दूसरी चीज़ जो है वो उसकी शुरुआत हो रही है। चेंज को आप एक्सेप्ट करते हो, फ्लेक्सिबल नेचर है आपका, एडजस्ट करते हो, हर स्थिति में एडजस्ट कर लेना, हर स्थिति के अनुसार ढल जाना, ये एक आपके अंदर गुण है। एम्पैथी का कार्ड है। आप दूसरों के इमोशंस बहुत जल्दी समझ जाते हो, आप दूसरों की तकलीफ बहुत जल्दी समझ जाते हो, वो वाली आपके अंदर क्षमता है, क्योंकि आप सबसे प्रेम करते हो, सबको बहुत डीपली एनालाइज करते हो, डीपली किस दूसरों के बारे में सोचते हो, बहुत गहराई से सोचते हो। और जो इंसान बहुत गहराई से सोचता है ना, वो दूसरों के लिए बहुत करुणा रखता है, उसके इमोशंस को, उसकी भावना को समझता है, जो इंसान दिल से जुड़ा होता है किसी से। विजन का कार्ड है जो कि ये बताता है कि जीवन में आप एक बड़ी पिक्चर को देखते हो, छोटी-छोटी घटनाएँ जो होती हैं आप उनको नहीं देखते, आप एक बिग पिक्चर देखते हो। विजन है, आपको पता है जो कुछ भी छोटी-छोटी घटनाएँ आपकी लाइफ में हो रही हैं, नेगेटिव एक्सपीरियंस जो भी हो रहे हैं, जो भी अनफेवरेबल एक्सपीरियंस हो रहे हैं, उसके पीछे एक बहुत कह सकते हैं ब्लेसिंग्स इन डिस्गाइज, उसके पीछे बहुत बड़ा आशीर्वाद है या बहुत बड़ी कोई चीज़ या घटना आपकी लाइफ में होने वाली है पॉजिटिव, ये सोचते हो आप। फॉरगिवनेस का कार्ड है, आप दूसरों को माफ़ कर देते हो, चाहे किसी ने आपको कितना ही दिल दुखाया हो, चाहे किसी ने आपको कितना ही दुखी किया हो, आप लेकिन उनको माफ़ कर देते हो, क्योंकि आपको पता है कि आप दूसरों को माफ़ करोगे तभी आपकी गलतियों को ईश्वर माफ़ करेगा। और जीवन में हमेशा माफ़ करते हुए आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर आप किसी को माफ़ नहीं करते तो आप उसी नेगेटिव एनर्जी में स्टक रहते हो। तो आप उन चीज़ों को let go करके, ख़त्म करके आप जीवन में आगे बढ़ते हो, माफ़ करके जीवन में आगे बढ़ते हो। भूलते नहीं हो, कोई आपको हर्ट करता है, कोई आपको कोई लेसन देता है, कोई आपको कुछ सिखाता है किसी भी थ्रू, तो आप उन चीज़ों को भूलते नहीं हो, उन चीज़ों से लेसन लेते हो, लेकिन उनको क्षमा भी कर देते हो। भूलते नहीं हो लेकिन माफ़ कर देते हो। डिटैचमेंट का कार्ड है, आप डिटैच रहते हो, अटैचमेंट आप किसी से नहीं पालते, क्योंकि आपको पता है अगर आप किसी से अटैचमेंट पालोगे तो क्या होगा, जीवन में आप आगे नहीं बढ़ पाओगे। जो अटैचमेंट होता है एक इंसान को किसी भी एक एनर्जी में स्टक कर देता है, ये जो मोह है। तो आप मोह माया से दूर रहते हो, डिटैच रहते हो। एलिवेशन का कार्ड है। आप जो भी डिसीजन लेते हो ना, बहुत सोच समझ कर लेते हो, जो भी निर्णय लेते हो दूसरों की को की भलाई को सोचते हुए, खुद की भलाई को सोचते हुए, जिसमें ज़्यादातर लोगों का भला हो, आप वो काम करते हो, आप वो डिसीजन लेते हो, वो एक्शन लेते हो। साथ साथ आपका जो नेचर है, आप प्रेजेंट में रहते हो। आप ना तो पास्ट के बारे में ज़्यादा सोचते हो, ना फ्यूचर के बारे में ज़्यादा चिंता करते हो। आप प्रेजेंट में रहना पसंद करते हो, लाइफ को एंजॉय करते हो, क्योंकि जो लाइफ को एंजॉय करता है ना, जो प्रेजेंट में रहता है वो प्रेजेंट में रहता है। क्योंकि अगर आप पास्ट में सोचोगे तो आप अपना प्रेजेंट खराब कर लोगे। तो आप प्रेजेंट में रहना पसंद करते हो। साथ साथ जो कुछ भी जीवन में आपको मिला है आप उसका शुक्रिया अदा करते हो, आप उसका ग्रेटिट्यूड पे करते हो। और जो इंसान किसी भी बात के लिए, छोटी-छोटी चीज़ों के लिए ग्रेटिट्यूड पे करता है, ईश्वर उसको और भरपूर मात्रा में हर चीज़ देता है। तो आप ईश्वर का हर स्थिति में, हर परिस्थिति में शुक्रिया अदा करते हो। इस कारण से भी जो है लोग आपकी प्रशंसा आपकी पीठ के पीछे करते हैं। कुछ कार्ड्स और हम लेंगे और देखेंगे कि लोग और किस बात में आपकी प्रशंसा करते हैं। तो यहाँ पर आ रहा है be yourself, like attracts like, understand your body, be of service. And bottom of the deck आ रहा है एवरीवन हैज़ वैल्यू। आप एक हर एक इंसान की रिस्पेक्ट करते हो, हर एक इंसान की वैल्यू करते हो, कद्र करते हो, सम्मान करते हो, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, कोई भी हो। बी योरसेल्फ, अपने आप में रहते हो आप।
लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, इसी कारण से आपके जीवन में आप पॉजिटिव हो तो जीवन में आपके पॉजिटिव चीज़ें आती हैं, पॉजिटिव चीज़ों को अट्रैक्ट करते हो और अपनी बॉडी को समझते हो, अपनी बॉडी की लैंग्वेज को। क्योंकि क्या होता है, कभी-कभी हम अपने डेली रूटीन के काम करने के चक्कर में कभी-कभी हम अपने आप को भूल जाते हैं। तो आपकी बॉडी आपको क्या बोल रही है, क्या संकेत दे रही है। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम थके हुए हैं और उसके बावजूद हम करे जा रहे हैं, काम करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, लेकिन आप अपनी बॉडी को समझते हो। बी ऑफ सर्विस, हमेशा दूसरों की सेवा में लगे रहते हो, हमेशा दूसरों की सेवा करते हो। और सेवा क्या है? प्रभु के पास जाने का या समीप रहने का मार्ग है। पेशेंस इज योर वर्च्यू, आप बहुत सब्र वाले हो, सब्र रखते हो किसी भी चीज़ में, कोई भी सिचुएशन हो, आप सब्र रख के आगे बढ़ते हो, सब्र के हिसाब से चलते हो। लीड बाय एग्जाम्पल, इसी कारण से लोग आपको अपना आइडियल मानते हैं और लोगों के लिए आप एक एग्जाम्पल सेट करते हो। आप लोगों के लिए एक बहुत, ये कह सकते हैं, पॉजिटिव एक एग्जाम्पल आप सेट करते हो। Feel joy in all you do, जो भी आप काम करते हो उसमें आप बहुत पॉजिटिव या बहुत खुशी महसूस करते हो। तो लोग इन बातों में जो है आपकी prashansha करते हैं। तो ये थी रीडिंग। आई होप ये रीडिंग आपके साथ रिजोनेट करे। अगर रिजोनेट करे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, साथ साथ लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev, Shri शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम साई राम, जय माता दी, राधे राधे।